यह दर्दनाक सड़क हाथसा इंदोर एहमदाबाद रोड पर बेटमा के समीफ हुआ है जिसमें एक MP43 BD 1695 नंबर की कार रोड पर खड़े तंपर में जाखुसी आशंकाय की तंपर रेती से भरा हुआ था क्योंकि कटना इस्तल पर रेत पिख्री हुई है हाथसे में कार में सवार आट लोगों की मोके पर ही मौत हो गई जबकि एक वृद्ध घायल है जिसका नाम भोगोपिता दंसिंग सामने आया है जानकारी मिली कि यह लोग बाग टांडा से गुना जा रहे थे तबी हाथसे का शिकार हो गए खटना के बाद जिस वाहन से कार टकराई थी वो वाहन चालक भाग निकला फिलाल पुलिस के वरिष्ट अरिकारी रुपेश डिवेदी सहीद अन्य लोगों के पर पहुंचे है ब्रतक में एक कमलेश के पास से पुलिस का कारड़ भी मिला है जिसमें शिवपुरी में पोस्टिन होने की बात सामने आई है फिलाल पुलिस मामले की चार्च परताल कर अग्यातवान की तलाश में जुटी है रिपोर्ट टीम भारती नियूज किते लोगों की मौत हुई है सरे सर इसमें आट लोगों की मौत है सर इसमें सब्सक्राइब ना टीमोस एक्सेटिंग चनल एवर